नमस्कार, हफ्ते की बात में एक बार फिर आपका स्वागत है। शिक्षा पे जो हमला है वो लगातार बढ़ता ही जा रहा है और साथ ही साथ हमें देखने को मिला है कि मौजूदा भाजपा सरकार में शिक्षा के साथ साथ ये जो आरक्षण का मुद्दा है उसे लगातार जो भाजपा के मंत्री हैं, भाजपा के नेतागण हैं, वो उठाते रहे हैं। ऐसे ही अनेक मुद्दों पर चर्चा करने के लिए एक बार फिर urmilesh हमारे साथ मौजूद है। urmilesh, NewsClick में एक बार फिर आपका स्वागत है। यूजीसी को रिप्लेस करने की बात की जा रही है और इसके दो आयाम हो सकते हैं। एक तो प्राइवेटाइजेशन की तरफ एक लगातार जो पुश हमें देखने को मिला है शिक्षा के क्षेत्र में, सीबीसीएस आया, सेमेस्टर सिस्टम पहले से ही था, फिर उसके बाद लगातार पीपीपी मॉडल प्रमोट किया जा रहा है। पर इसका एक जो दूसरा एंगल है कि इस पुश के साथ लगातार जो मार्जिनलाइज सेक्शन के लोग हैं, जो शेड्यूल कास्ट से आते हैं, शेड्यूल ट्राइब से आते हैं, हमें लगातार न्यूज़पेपर्स में देखने को मिलता है कि कहीं फीस ना देने दे पाने के कारण कई लोगों ने सुसाइड कर लिया, कईयों को एडमिशन नहीं मिल पा रहे हैं। तो आरक्षण के अगर मुद्दे को देखा जाए तो इस पे क्या प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि मौजूदा सरकार की अगर राजनीति को देखा जाए तो क्लियरली डिवाइड एंड रूल की राजनीति नजर आती है।
देखिए प्रांजल, बहुत बड़ी विडंबना इस देश के डेमोक्रेसी की है कि 2014 में नरेंद्र मोदी जी की सरकार जो बनी, उसमें भारतीय जनता पार्टी को जो इतना बड़ा जनादेश मिला, उस जनादेश में सबसे बड़ा हिस्सा अगर देखा जाए तो वो पिछड़ी जातियों या मार्जिनलाइज सेक्शंस का है। जो एनालाइज किया गया था, चुनाव का विश्लेषण जब किया गया तो पाया गया कि उत्तर प्रदेश में जो इतनी अधिक सीटें आई हैं, बिहार में भी अच्छी सीटें आई हैं, इन स्टेट्स में हिंदी बेल्ट में उन्होंने पिछड़ी जातियों के वोटों में बड़ी सेंध लगाई। तो अपर कास्ट का हिस्सा तो उनके साथ था ही, लेकिन अपर कास्ट के बल पर वो सत्ता पे नहीं आ सकते थे। और फिर अपर कास्ट में दूसरी पार्टियों ने भी थोड़ा बहुत शेयर लिया, लेकिन सबसे अधिक बढ़त जो उनको मिली ओबीसी के जरिए मिली। स्वयं प्रधानमंत्री के बारे में पहली बार उनकी पार्टी और RSS के लोगों ने प्रोजेक्ट किया कि ये ओबीसी हैं। लेकिन विडंबना मैं इसलिए कह रहा हूं कि सरकार में आने के बाद अगर सबसे अधिक हमला इस सरकार ने किसी के इंटरेस्ट पर किया है तो वो हाशिए के लोग हैं, वो एससी हैं, वो एसटी हैं, वो ओबीसी हैं। और ये बात एससी, एसटी और ओबीसी की आम जो समाज है, आम समाज, उसमें अभी बहुत अंदर तक ये बात घर नहीं गई है, उनके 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 दिलो दिमाग में ये नहीं उतरी है। लेकिन उनके बीच के जो इंटेलेक्चुअल्स हैं, टीचर्स हैं, एक्टिविस्ट हैं, वो इस चीज़ को समझ रहे हैं। और यही कारण है कि रोहित वेमुला का जो हैदराबाद में जो कांड हुआ, जो आत्महत्या उन्होंने की, जो किसी भी नृशंस हत्या से ज़्यादा नृशंस है, वहाँ से लेकर और हाल तक जबकि पूरा भारत बंद एक बार सोशल मीडिया एक्टिविस्ट के ज़रिए एक तरह से कर दिया गया, और वो था एस सी एक्ट को जिस तरह डाइल्यूट किया जा रहा था उसको लेकर। तो मुझे लगता है कि अभी जो आपका जो मुख्य जो सरोकार है कि यूजीसी वाला इशू, देखिए ये जो काम किया जा रहा है यह भी उसी पैटर्न पर है जो मोदी सरकार चल रही है। S C S T O B C इसके सबसे बड़े सफ़रर होंगे, सबसे बड़े वो इसके शिकार होंगे, क्योंकि शिक्षा का जिस तरह से लगातार ये प्राइवेटाइजेशन तो हो ही रहा है और उसका एक तरह से जो जिस तरह से इन शिक्षण संस्थानों में फीस बढ़ाई जा रही है भारी पैमाने पर, हल्की फुल्की नहीं, मतलब 100 गुना 200 गुना तक फीस बढ़ रही है, कई कई बार इससे भी ज़्यादा। जैसे जिन जिन कॉलेजों में चौदह रुपये पंद्रह रुपये फीस लगा करती थी, आप देखिए महीना, आज वहाँ फीस कितनी है। आप आप देखिए जो भारत सरकार के तहत कई प्रोफेशनल इंस्टीट्यूट चलते हैं वहाँ ninety seven thousand rupees per year fees लग रही है आज, जबकि एक ज़माने में बहुत कम फीस हुआ करती थी। तो ये उसी दिशा की तरफ जा रहा है। और सबसे बड़ा जो हमला इस सरकार ने किया है, मैं समझता हूँ, वो ये कि हाईकोर्ट, इलाहाबाद हाईकोर्ट के एक वर्डिक्ट के बहाने इन्होंने उसको चुनौती ठीक से देने के बजाय उसको लागू करना शुरू किया है। और, और हर जगह विश्वविद्यालयों में जो रोस्टर पद्धति जो पहले की थी 200 पॉइंट वाली, उसके बदले 13 पॉइंट रोस्टर पॉइंट ये लगा रहे हैं। और उसका नतीजा ये हो रहा है कि S C S T O B C की जो नियुक्तियाँ विश्वविद्यालयों में हैं वो बिल्कुल कम हो गई हैं।
दिल्ली यूनिवर्सिटी में बहुत बड़ा आंदोलन भी चल रहा है इसके खिलाफ, लगातार हमें देखने को मिल रहा है पिछले ऑलमोस्ट एक डेढ़ साल से जो डीयूटीए है वो इससे, इस इशू पे संघर्षरत है। भाजपा की राजनीति को अगर देखा जाए आरक्षण के नज़रिए से, बिहार के चुनाव में मोहन भागवत जाते हैं बिहार में और कमेंट देते हैं कि आरक्षण नहीं होना चाहिए। और अगर इसके हिस्ट्री को अगर हम ट्रेस करें तो भाजपा की सोच में ये जो मनुवाद है वो लगातार देखने को मिला है। मंडल कमीशन, भाजपा ने इसका पुरजोर विरोध किया था। तो अगर एक लाइन में कहा जाए तो भाजपा जो ये पिछड़े अल्पसंख्यक दलित विरोधी पार्टी है। 2019 को अगर नज़र में रखा जाए तो क्या इन्हें कोई एक जो 2014 में एक ये इन लोगों के वोट में सेंध लगाना चाहते थे वो अब इमेजिनेशन नहीं रह गया है?
देखिए, यही सबसे बड़ी उनकी परेशानी है भारतीय जनता पार्टी की। भारतीय जनता पार्टी ने 2014 में जो इन सेक्शंस में मोबिलाइज किया था अपना समर्थन, उसके कई फैक्टर्स थे, कई कारण थे। और वो कारण ये था कि जो सोशल जस्टिस प्लैंक की जो पार्टियाँ अपने को कर, दावा करती हैं वो कई जगह शासन में थी स्टेट्स में, और उनका जो राजकाज था वो बहुत ही अनपॉपुलर कई जगह हो रहा था। उनके खिलाफ इतने सारे इश्यूज़ थे कि लोग नाराज़ थे। और अब जबकि एक माहौल बदला हुआ है, हर जगह लगभग उनकी सरकारें हैं, खासकर हिंदी हार्टलैंड में, तो वो उन वे सरकारें जनता में बहुत अनपॉपुलर हो गई हैं। तो हालात बहुत बदले हैं। मैं ये नहीं मानता कि सामाजिक न्याय के आधार पर अपने को चलाने वाली पार्टियाँ बहुत अच्छी हो गई हैं या उनकी लीडरशिप बहुत अच्छी हो गई है या उनके पास पॉलिटिकल एजेंडा बहुत अच्छा आ गया है, बिल्कुल नहीं। लेकिन लोग तो नाराज़ इसलिए हैं कि अभी जो एग्जिस्टिंग स्टेट गवर्नमेंट्स हैं उन राज्यों में वो भारतीय जनता पार्टी की हैं और उनके प्रति लोगों की एक नाराज़गी जाहिर हुई है। दूसरी बात कि वो पार्टियाँ जो पहले थीं वो कम से कम आरक्षण का विरोध तो नहीं करती थीं, आरक्षण की मांग करती थीं, बल्कि भले ही वो ठीक से लड़ नहीं पाती थीं जब आरक्षण पर कुठाराघात होता था। लेकिन ये पार्टी जो आई है और ये शासन आया है, ये तो खुलेआम आरक्षण के खिलाफ जा रहे हैं। मोहन भागवत जी ने बिहार के इलेक्शंस में कहा कि आरक्षण का समीक्षा होनी चाहिए। इसके बाद भी कई नेताओं ने कहा, लेकिन जब देखा कि इतना ज़बरदस्त उस पर आक्रोश आ गया है, इतना पैदा हो गया है, तब लोगों ने चुपचाप अपना उसको आ, उसको उसको ढकने की कोशिश की। लेकिन देखिए, बार बार इसका खुलासा हो रहा है। इलाहाबाद हाई कोर्ट के जिस वर्डिक्ट की मैं बात कर रहा था 2016 सॉरी पिछले दिनों, जो आई थिंक ये विवेक कुमार बनाम अन्य के आ, मामले में आया था, उसमें रोस्टर सिस्टम को जो ऑल ऑफ सडन जो चेंज किया गया है और एसएलपी ऑलरेडी जबकि सुप्रीम कोर्ट में दाखिल है, इसके बावजूद किया गया है, और उसके बाद से जो अपॉइंटमेंट्स हुए हैं पिछले 15-20 सालों में जिन विश्वविद्यालयों में अपॉइंटमेंट्स बिल्कुल नहीं हुए थे, वहाँ पर जिस तरह से अपॉइंटमेंट्स हुए हैं, और उसमें मैं उत्तर प्रदेश का हवाला आपको दूंगा, बहुत ही दिलचस्प है। 5 मार्च के सर्कुलर के बाद ऑल ऑफ सडन संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय वाराणसी में 4 जून 2018 को विज्ञापन निकलता है नियुक्तियों के लिए। विज्ञापित सीटें कुल 60 हैं और 4/6/2018 को निकलता है। इसमें अनरिजर्व्ड जो जो सीट है साठ में वो बावन है, ओबीसी के लिए पाँच है, एससी के लिए तीन है और एसटी के लिए जीरो जीरो है। लेकिन अगर ये रोस्टर सिस्टम जो पहले वाला था, जो संवैधानिक था, अगर वो लागू रहता तो अनरिजर्व सीटें होती इकतीस, ओबीसी को पंद्रह, एससी को नौ, एसटी को पाँच सीट मिलती। अब अब ये इतना बड़ा आ, आ, इसमें घाटा हो रहा है पिछड़े वर्गों को, दलित वर्गों को, आदिवासी आदिवासी को जीरो सीट हो गई है। एक विश्वविद्यालय है बहुत ही दिलचस्प, उसका नाम है।
उसका नाम है इंदिरा गांधी ट्राइबल यूनिवर्सिटी अमरकंटक। इस ट्राइबल विश्वविद्यालय में एक अभी हाल में जो नियुक्तियाँ हुई हैं उसमें एक भी ट्राइबल की नियुक्ति नहीं हुई है, क्योंकि नए रोस्टर से नियुक्ति हुई है। ठीक इसी तरह से हरियाणा में महेंद्रगढ़ में एक केंद्रीय विश्वविद्यालय बना है, वहाँ पर जो नियुक्तियाँ विज्ञापित हुई हैं उसमें कोई मार्जिनलाइज सेक्शंस का रिप्रेजेंटेशन नहीं है। इलाहाबाद विश्वविद्यालय में 6 जून 2018 को एक पदों पर नियुक्तियाँ, नियुक्तियों के लिए विज्ञप्ति निकली और नियुक्तियाँ प्रोसेस में हैं, शायद कुछ की हो गई हैं। अनरिजर्व जो हैं 126 सीटें हैं, ओबीसी की 30, एससी की 7, एसटी की 0। और अगर पुराने रोस्टर से होती जो अभी हाल तक था तो अनरिजर्व सीट बयासी होती, ओबीसी को 45 मिलती, एससी को 24, एसटी को 12। इसी तरह से अनेक विश्वविद्यालयों का मैं आपको उदाहरण दे सकता हूं। इससे बिल्कुल साफ है कि ऑल ऑफ सडन एक कोर्ट के एक वर्डिक्ट के बहाने, जो कि हाई कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट में जाया जा सकता था, उसको ठीक से चुनौती दी जा सकती थी, लेकिन ये सरकार जिस तरह से इन्होंने एससी एसटी एक्ट के बारे में कहा कि हम इसको ऑर्डिनेंस लाएंगे, आज तक ऑर्डिनेंस नहीं आया। ठीक उसी तरह से इलाहाबाद हाई कोर्ट के उस फैसले को चुनौती जिस सशक्त ढंग से देकर के बदलवाया जा सकता था और सोशल जस्टिस प्लैंक को फिर से वो लागू किया जा सकता था, उस पर ये खामोश हो गए। और हाल के दिनों में जिस तरह अंधाधुंध नियुक्तियां की जा रही हैं इन स्टेट्स में, खासकर जहां जहां इनकी सरकारें हैं और वैसे भी केंद्रीय विश्वविद्यालयों में भी जो कि सीधे केंद्र सरकार के अधीन आते हैं, उससे बिल्कुल साफ साफ है कि आरक्षण, सोशल जस्टिस, इन चीज़ों से इनको बुरी तरह एलर्जी है।
दो सवाल यहाँ से उठते हैं। एक तो ये जो आप लगातार जिस जजमेंट की बात कर रहे हैं, तो इस इस पूरे जजमेंट में बताया क्या गया है कि ये चेंजेस आखिर रिकमेंड क्या किए गए हैं। और दूसरा सवाल ये उठता है यहाँ से कि इन नियुक्तियों के पीछे मकसद क्या है, क्योंकि अगर चुनाव जीतना है तो यूपी में एक मेजॉरिटी सेक्शन जो है वो OBCs का है, उनका वोट तो चाहिए आखिरकार।
देखिए, बहुत ही <clears throat> दिलचस्प बात है, ये जो वर्डिक्ट की बात बात मैं कर रहा था इलाहाबाद हाई कोर्ट की, वो 2017 का है और इसमें चैलेंज किया गया था रिजर्वेशन को विश्वविद्यालयों में और प्रमोशन में रिजर्वेशन को। इस पर हाई कोर्ट ने जो फैसला दिया, मेरे हिसाब से वो संवैधानिक प्रावधानों के के के, के बिल्कुल विरुद्ध जाता है और इसकी बहुत आलोचना भी हुई और कई न्यायविदों ने भी इसकी आलोचना की। इसको लेकर पूरे विश्वविद्यालय विश्वविद्यालयों में और जो अन्य नौकरियों में लोग हैं उनमें भी काफ़ी इसकी तीव्र प्रतिक्रिया हुई। मैंने सुना है कि इस पर एसएलपी की कार्रवाई जो है सुप्रीम कोर्ट में लंबित है और उसको पिछले दिनों अभी इसकी डेट पड़ी थी, लेकिन वहाँ शायद फिर से एक नई डेट आ गई है। अब मैं नहीं जानता कि अगली डेट पर क्या होगा, क्या सुनवाई होगी, कोर्ट की लंबी प्रोसेस है। लेकिन मेरा ये कहना है कि अर्जुन सिंह जब शिक्षा मंत्री थे भारत सरकार के, और उस समय जो उच्च शिक्षा में रिजर्वेशन को लागू 2007 में और 2008 में लागू हुआ, 2007 में कानून आया, तो 2008 से लेकर अब तक भारत के विश्वविद्यालयों में जिस तरह से नियुक्तियाँ की जा रही थीं, अगर ये सरकार संवेदनशील होती, क्योंकि बरसों से आज़ादी के बाद से भारत के विश्वविद्यालयों में S C S T O B C के का की जो जगहें थीं प्रोफेसर के रूप में, असिस्टेंट प्रोफेसर के रूप में, वो नगण्य थीं। पूरे उस दौर में अगर आप पाएँ, जो जितने भी डिपार्टमेंट्स थे, जितने भी फैकल्टीज थे, आई मीन उसमें रिप्रेजेंटेशन नहीं था इन वर्गों का, क्योंकि इन वर्गों के लोग बहुत पढ़े लिखे भी नहीं आ पाते थे। लेकिन जैसे जैसे इन इनके लोग आने लगे, ज़रूरत इस बात थी की थी कि उनको एकोमोडेट किया जाए, जो नहीं हो रहा था। तो मैं तो ये मानता हूँ कि 2008 में एक प्रगतिशील कदम उठाया गया, लेकिन इसके बाद जो अभी की सरकार है उसने मुझे लगता है सिलसिले को फिर से उलट दिया है और इसका प्रभाव ये पड़ रहा है कि जो इन वर्गों के लोग हैं वो बेहद नाराज़ हैं मौजूदा सरकार से। और जहाँ तक इलेक्शंस का सवाल है, इनको ये लगता है कि इस नाराज़गी को हम दूर कर सकते हैं बशर्ते कि दलित ओबीसी को फिर से राम मंदिर के उस युद्ध में झोंक दिया जाए जो अनर्थ का युद्ध है।
और शायद इसीलिए योगी आदित्यनाथ एक तरफ एएमयू के माइनॉरिटी स्टेटस की बात करते हैं कि अगर एएमयू को माइनॉरिटी स्टेटस है तो दलित और आदिवासियों को क्यों नहीं।
बिल्कुल, मैं मेरा ये कहना है कि ये असल मुद्दे से लोगों का ध्यान हटाने के लिए दो सवाल उठा रहे हैं। एक तो ये, आप देखिए इनके पूरे अयोध्या अभियान जो पहले था और अभी भी जो इनका चलाया जा रहा है, उसमें आमतौर पे ये पिछड़े वर्गों के लोगों को आगे करते हैं।
और गुजरात दंगों में सबसे बड़ा उदाहरण है हमारे सामने कि वहाँ आदिवासियों का मुख्यतः उपयोग किया गया था दंगों में।
बिल्कुल, और और मैं समझता हूँ कि देखिए इस बार भी जो दलित, आदिवासी और ओबीसी, इन तीनों के इंटरेस्ट पर इनके सीधा सीधा जो हमला ये सरकार करा रही है और उस हमले से लोगों का ध्यान न उस पर जाए, इसके लिए फिर ये राम मंदिर उठाएंगे और फिर गांव में गरीबों के बीच में, दलितों पिछड़ों के बीच में कहेंगे कि देखिए हम तो भगवान का मंदिर बना रहे हैं। आई मीन इस तरह की चीज़ों में भावनात्मक रूप से लोगों को बेवकूफ़ बना करके असल मुद्दों से उनका ध्यान हटाना चाहते हैं। दूसरी तरफ ये कहेंगे कि देखो एक तरफ तो मंदिर का सवाल, दूसरी तरफ कहेंगे कि ये जो एएमयू है, जामिया यूनिवर्सिटी है, इसमें तुम्हारे बच्चों को रिजर्वेशन नहीं है। अरे भाई, आप सारे केंद्रीय विश्वविद्यालयों से रिजर्वेशन हटा रहे हो, आप जितनी स्टेट यूनिवर्सिटीज हैं उनसे रिजर्वेशन हटा रहे हो, और आपको भारत के दो विश्वविद्यालयों में रिजर्वेशन दिलाने की बात कर रहे हो, जहां बामुश्किल 50-60 लड़कों को अगर आप दिला सकें तो मिलेगा, और उससे कैसे संभव उसमें होगा? भारत के संविधान के आर्टिकल 30 के मुताबिक ये जो माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशंस हैं ये बने हुए हैं और इसके में 15 चार जो आर्टिकल है 15 ऑब्लिक फोर, उसके तहत ये उनको एग्जम्प्ट किया गया है कि जो संवैधानिक आरक्षण है माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशंस के ऊपर नहीं लागू होगा। अब सवाल यह है कि वैसे भी 50 परसेंट से ज़्यादा आप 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 पाएंगे कि दे नहीं सकते, और 50 जैसे 2003 में एक फैसला हुआ था माइनॉरिटी इंस्टीट्यूशन को लेकर, उसमें यह था कि माइनॉरिटी कम्युनिटी के बच्चों को आप 50 परसेंट से अधिक भी देना चाहते हैं तो उस पर कोई संवैधानिक बाध्यता नहीं होगी।
आरक्षण दे नहीं सकते।
लेकिन आमतौर पे 50 परसेंट के आसपास ही रहता है। शेष जो रिजर्वेशन होता है वो जनरल कैटेगरी का होता है और जनरल कैटेगरी में अगर ये कह रहे हैं कि नहीं साहब S C S T O B C सबको दिया जाए तो इसका क्या मतलब होगा? इसका मतलब होगा कि S C S T O B C मिलाकर करीब करीब 50 परसेंट आ जाता है। तो अपर कास्ट के बच्चों को जामिया एएमयू में ये क्या चाहते हैं कि 0.5 परसेंट रिजर्वेशन केवल मिले? तो यह भी एक अजीब बात है। इस बात को ये नहीं ए, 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 कोई कोई समझने की कोशिश कर नहीं रहा है। और किसको आगे कर रहे हैं? बृजलाल को उत्तर प्रदेश में। बृजलाल साहब बड़े अधिकारी रहे हैं और अभी वो एस सी एस टी वहाँ जो एक आयोग कोई है उसके वो अध्यक्ष हैं। दूसरी तरफ कथारिया साहब ये आगरा के हैं, तमाम उटपटांग बयानों के लिए बहुत मशहूर रहे हैं। और हाल में इन्होंने एक बयान दिया जो S C S T commission के अभी सॉरी S C S T प्रकोष्ठ के उनके अध्यक्ष हैं भारतीय जनता पार्टी के, कि साहब हमें तो ए एम यू में चाहिए। अरे भाई आप ये क्यों नहीं मांग करते हो कि टाटा बिरला डालमिया अदानी अंबानी सब जगह चाहिए?
नहीं, उल्टे साथ ही साथ गवर्नमेंट सेक्टर में आप प्राइवेट पब्लिक पार्टनरशिप प्रमोट कर रहे हैं गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस में। इससे ऐसे हालात भी पैदा हो रहे हैं कि रोहित वेमुला जैसे जो इंस्टीट्यूशनल मर्डर अगर उसको कहा जाए, ये लगातार देखने को मिल रहे हैं कई यूनिवर्सिटीज़ में। तो आर्थिक फ्रंट पे आप स्टूडेंट्स को पीछे फेंक रहे हैं और जो सामाजिक न्याय की बात आ रही है वहाँ पे तो कॉम्प्रोमाइज़ कर ही लिया है बेसिकली।
बिल्कुल। और देखिए जेएनयू, दिल्ली यूनिवर्सिटी, जितनी यूनिवर्सिटीज हैं, Hyderabad, Tata Institute of Social Sciences, Tata Institute of Social Sciences जैसे इंस्टीट्यूशन में जो बहुत ही रिप्यूटेड इंस्टीट्यूट है, वहाँ अभी हाल में ओबीसी और पिछड़े वर्ग और दलित वर्ग के लड़कों ने लंबा अभियान चलाया आंदोलन, वहाँ वहाँ पर उनकी स्कॉलरशिप बंद कर दी गई हैं, उनको जो बेनिफिट्स मिल रहे थे भारत सरकार की ओर से सारा वो ख़त्म कर दिया गया। टाटा इंस्टीट्यूट में टाटा कंपनी का जो आ, की ओर से जो अनुदान आता है उसके अलावा भारत सरकार के मानव संसाधन मंत्रालय का काफ़ी बड़ा शेयर है, वो सब कम कर दिया है या ख़त्म कर दिया है।
सरकार भी देती है।
इस हालात में यूनिवर्सिटीज़ को, रिसर्च इंस्टीट्यूट को पहुंचा दिया है सरकार ने, जहां आम आदमी के घर के बच्चों का पढ़ना असंभव सा हो गया है। तो शिक्षा का एक तरह से अभिजनीकरण हो रहा है, एक तरह से उसका पूरा एलिटिस्ट जो उसको उसकी उसको बैकग्राउंड में ढकेला जा रहा है ताकि सिर्फ बड़े घर के लड़, लड़के पढ़ सकें, गरीबों के बच्चे, आदिवासियों के बच्चे, दलितों के बच्चे, ओबीसी वर्गों के बच्चे पढ़ न सकें और अगर पढ़ें तो उनको यूनिवर्सिटी में नौकरी बिल्कुल न मिले। ये इस सरकार ने इसको इंश्योर किया और ये खतरनाक पहलू है।
शुक्रिया उर्मिलेश, अगले हफ्ते एक नए मुद्दे के साथ हम फिर से आपके साथ जुड़ेंगे। धन्यवाद। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए धन्यवाद।